कि नमस्कार आज का वीडियो है हमारा हमें कितना एरिया लगेगा हाइड्रोफोनिक फॉर्डर उगाने के लिए ठीक है और इस एरिया ये टॉपिक को लेके हम बाखी के भी बहुत से चीजे मैं आपको एक्स्पेन करूंगा तो आपको पता चलेगा कि इस कॉंसेप्ट को ले 40ट के हैं तो मैं आपको कुछ चीजे बताना चाहता हूं कि एक एक ग्जाम्बल दोंगा मैं आपको कि जो हम हइड्रोफोनिक फॉदर उगाते ट्रिक यह जो फैड journ friends buy मैं आपको बताना जाता और आप कितना कम एडिया हमें यह उगा सकते इसका कुछ calculations में आपको बताऊंगा उधारन आप पकड़ लिजे कि आप 500 kg रोज का प्रोडक्शन निकालना है आपको उधारन आपके पास अगर सो बकरे है या फिर 20-25-40 गाय है या भेंस है तो एक और आवरेज आपको 500-600 kg रोज का एक हरा-चारा का requirement र approximately 400-400 square feet काफी है इतने से square feet में आप रोज का 500 kg प्रोडक्शन निकाल सकते हैं ये एक batch होता है उसमें कम से कम 7-8 batch आपके रहेंगे ठीक है एक cycle रहती है कुछ चीजे में आपको आगे जाके बताऊंगा पर एक just basic idea आपको देना चाता हूँ जो नए है इस concept को समझने के लिए तो 500 square feet में आप जो plant लगाएगे उसमें आपको रोज का 500 kg प्रोडक्शन निकलेगा अगर मेने का अगर आप calculation करेंगे तो ये होगा 15 टन 15,000 kg हो जाएगा ना रोज का 500 तो अगर ये मेने का 15 टन हो गया और consistently अगर आप ये रोज का उतना production चालू करेंगे इसमें अगर उसम का कम से कम 180 टन निकलेगा आपका 180 टन और यही अगर आप conventional methods है जो मतलब हम लोग खुले में जो चारा उगाते ना खेत में अगर खेत में अगर उगाना है आपको 180 टन निकालना है तो मैं आपको कुछ जानकरी बताना चाता हूँ जो नहीं लोग है उनको मालूम नहीं रहे इसका मतलब क्या जो काटने के बाद आएगा जिसमें हम लोग बोलते हैं बरसी में अलफालफा या फिर जो नेपियर मोलते हैं स्मार्ट नेपियर सुपर नेपियर इसे बहुत से कुछ है फिर गिन्ली गवत है या अलग-अलग टाइप एक गर ग्रासिस है जो अलग- तो बताता हो कि अगर किसी एरिया का कैलकुलेशन निकाला जाते ना तो एकर में बात करते तो बैसिकली एक एकर में अगर सब कुछ हम आइडिली पकड ले तो एप्रॉक्सिमेटली 30 से 40 टन पूरे साल भर में हम इतना प्रोड़क्शन निकाल सकते अगर हम लोग सुपर न जमीन लगेगी आपको 180 टन निकालने के लिए तो आपको चार एकर जमीन लगेगी एक एकर का घर हम बताएंगे तो 43,500 स्क्वेर फिट के आसपास अगर स्क्वेर फिट में बताऊंगा मैं आपको तो इतना एरिया रहता है एक एकर का तो एप्रॉक्सिमेटली चार एकर का पकड़ेंगे तो वो 174 या 175,000 के आसपास इतना स्क्वेर फिट एरिया आपको लगेगा जो उसके उपर प्रोडक्शन निकालेंगे और वही प्रोडक्शन आप सिर्फ 500 स्क्वेर फिट में निकालेंगे अगर दुसरे कंपेरिजन के इसाप से अगर मैं बात करूँ तो आ हैट्रोफोनिक फॉडर आप उगाएंगे इसी 500 स्क्वेर फिट में और जो खेत में उगाएंगे तो वो जो जगा लगेगा आपको कम से कम साड़े 300 टाइम्स जादा जगा लगेगा खेत में उगाने के लिए इतना डिफ्रेंस है तो आप एक पताल एक अंदाज आपको आ देश हो इंडिया या फिर भाई कोई भी दूसरा देश पकड़ लीजे जगा धीरे-धीरे कम होते जा रही है डेजर्ट बन रहे हैं ग्लोबल वार्बिंग इंडर्सालाइशन यह सब कुछ प्रॉब्लेम के वैसे क्या हो रहा है और पॉप्लेशन बढ़ रहा है जो वेज बोलते हैं हम लोग वह अच्छा ऑप्शन है पर उसको भी एक कुछ सालों की बाद लिमिटेशन साने वाले हैं क्योंकि वह उगाने के लिए भी हमी जमीन की जरुवत है तो हमें उसके बारे भी सोचना है 10-15 साल के बाद जो आज इतना एरिया अंडर कल्टिवेशन है उतन के लिए जाना पड़ेगा और यह जो हम हाइड्रोफोनिक फॉर्डर सिस्टीम जो बोलते हैं यह एक कॉंसेप्ट है वर्टिकल फार्मिंग का ठीक है यह सॉयलेस होता है यह अकलग बात है पर यह वर्टिकल फार्मिंग है यह ध्यान में रखना आपको तो यह वर्टिकल लगा सकते और दूसरी बात अब जस्ट एक सोच लीजे अगर आपको फ्यूचर में या आज के तारिक में भी 2021 चालू है अगर किसी को सो बकरे का या फिर पचास गाई सो गाई 200 गाई का अगर प्रोजेक्ट करना है जो नया एंटरप्रेंटर है जिसके पास जमीन नहीं है अगर उसको इसमें से नए से आना है तो फिर वो क्या करेंगे उनको कम से कम 5-6-6-8-8 एकर जमीन का बंदोबस करना पड़ेगा वो भी अच्छी लैंड होनी चीए वो जो जमीन रेगी वो भी अच्छी मिट्टी होनी चीए काली मिट्टी होनी चीए वहाँ पे जो पानी क बंदोबस होना चीए बागी क्या कुछ क्रॉप्स का इशुनी आना चीए फर्टिलाइजर लैंड लेवल भी हर कुछ हर चीज को आपको कंसिडर करना पड़ेगा ठीक है तो यह सब कुछ आपको मैनेज करना पड़ेगा और जो जमीन की जो किम्मत बढ़ रही है आपको मा बकरे का प्रोजेक्ट करना है या पचास गाई सो गाई का प्रोजेक्ट करना है तो आप एक सोच लीजे जहां पे चार एकर जमीन लगने वाली है चारा उगाने के लिए उसके जगा पे सिफ आपको 500 स्क्वेर फिट जगा लगेगी तो किसी आदमी को अगर दो पाँच हो रही है तो उसका कॉस्टिंग बढ़ रहा है हर कोई आदमी के पास आपको आगे जाके इसा नहीं दिखेगा कि इसके पास 50 एकर जमीन है 100 एकर जमीन है 10-15-20 साल के बाद देखिए किसी के पास 1 एकर 2 एकर 5 एकर बहुत मुश्किल से आपको लगेगा कि इसके पास इतनी जमीन है आपको तुमालों में गवर्मेंट सीलिंग भी लगा देते जिसके पास 5 एकर से जादा जमीन है तो वह जमीन भी नहीं रहे पाएगा तो आप एक समझ लीजे कि एरिया यह बहुत इंपॉर्टन फैक्टर है आज ने तो कल हमें एरिया इस विशय को बहुत सिरियस नहीं ले रहे कुछ लोगों के लिए एक ही कारण काफी है हाइट्रोफोनिक फॉर्डर यह जो हम बोलते अंकुरी चारा इस पर क्यों स्विच होना है वाई वी एर फोर्स ऑलसो इसके बार में सोचना फ्यूचर में फोर्सिंग होने वाला है आपको सोचना है पड़ेगा आज के तारीक में किसी को चिंता नहीं है पर फूचर में चिंता 101 परसंट है क्योंकि जगा धिरे-धिरे कम हो रही है तो आपके पास option कम रहेगा आज के तारीक में जो बहुत बड़े level पे मूरगास available हो रहा है अगर costing के बारे में उसके उपर तुम्हें एक वीडियो बना होंगा पर हर चीज हिसाब में भी बैठना चाहिए ना अगर मूरगास अगर 10 और 15-20 रुपे में हो जाएगा तो कोई purchase कैसा करेगा उसको हिसाब में भी बैठना चाहिए ना अब यह मेहंगा क्यों होगा क्यूंकि area कम होगा production का तो फिर जो चीज कम निकल रही है तो उसका बांट सप्लाइ का खेल है पूरे देश में दुनिया में यही चलेगा अगर production कम होगा तो उसका costing बढ़ेगा फीट का कॉस्ट बढ़ रहा है हरे चारे का कॉस्ट बढ़ रहा है सुके चारे का कॉस्ट बढ़ रहा है तो इसको overcome करने के लिए अभी हमें यह technology adapt करना पड़े हो तो जो नए से इसमें चालो करने वाले हैं और जो already existing है इस business में cattle farming, goat farming में वो अगर इसके उपर switch होगे तो उनका जो business run कर रहे न वो उनको आसानी हो जाएगी तो इसके बज़े से आपको यह थोड़ा seriously सोचना पड़ेगा इसके उपर कुछ blogs और videos में मेरे website पे तो है कि आप comparison करेंगे तो आप compare नहीं कर सकते और यह भी जरूरत है कि कम जगे में हम maximum efficiency production कैसा निकाल पाए और इसका सिफ़ जवाब एक ही है कि आपको अभी vertical farming, hydrofonic technology में आपको entry करना पड़ेगा. Thank you.